हमने आंगन नहीं बुहारा और भजन की सबसे बड़ी पातरता है कि अपने मन को इश्वर किश्री चर्णों में लगा लें बाके सब के जिम्मेवारी वो खुद ले लेता है बगवत गीता मिश्री कृष्ण ने कहा है कि जो भी भगभग मेरी तरफ एक कदम चलता है मैं उसकी तरफ सो कदम चल के आता हूँ हमने आंगन नहीं बुहारा चंचल मन को नहीं समारा कैसे आएंगे भगवान कैसे आएंगे भगवान हमने आंगन नहीं बुहारा चंचल मन को नहीं सुकारा कैसे आएगे भगवार हमने आंगन नहीं बुहारा चंचल मन को नहीं समारा कैसे आएगे भगवार हमने आंगन नहीं बुहारा चंचल मन को नहीं फुकारा कैसे राएं के भकवार बजन का भाव है कि हर कोने कल मशकशाए की लगी हुई है डेरी नहीं ग्यान की किरण कहीं पे हर को ठरी अधेरी हर कोने कल मशकशाए की लगी हुई है डेरी नहीं ग्यान की किरण कहीं पे हर को ठरी अधेरी आंगन चोबारा अधियारा कैसे आएंगे भकवार हमने आकर नहीं बुहारा चचल्चल्बन को नहीं समारा कैसे आएंगे भकवार कैसे आएंगे भकवार कैते हैं कि हर किसी से राह पूछना ठीक नहीं होता है गालिब कुछ लोग मन्जिल से भटका भी देते हैं और अगर भक्ति की बात करें रिदय हमारा पिघल न पाया जब देखा दुखियारा किसी पंथ भूले ने हमसे पाया नहीं सहारा किसी पंथ भूले ने हमसे पाया नहीं सहारा सूखी है करुणा की धारा कैसे आएंगे भगवान कैसे आएंगे भगवान अबने आंकर नहीं बुहारा चचल बढ़ को नहीं सवारा कैसे आएंगे भगवान कैसे आएंगे भगवान और जो लोग ये कहते हैं कि राम सिर्फ हमारे हैं राम फला के हैं राम इस व्यक्ति विशेश के हैं मगर राम जी ने अपने जीवन में ये साबित किया कि अगर किसी भीलिनी ने भी सच्चे मन से उनका नाम लिया तो राम ने उनको माता कहके बुलाया उस भिल्ली के प्रती राम का स्ने एक मा के समान था अपनी सगी मा के समान था अगर हमारा मन निर्मल हो तो इश्वर प्राप्ती का रास्ता बहुत आसान हो जाता है निर्मल मन हो तो रगुनायक शबरी के घर आते निर्मल मन हो तो रगुनायक शबरी के घर आते शाम सूर की माह पकड़ते साग विदुर घर खाते शाम सूर की माह पकड़ते साग विदुर घर खाते निर्मल मन हो तो रगुनायक शबरी के घर आते शाम सूर की माह पकड़ते साग भी दुर घर खाते इस पर हमने नहीं बिचारा कैसे आएंगे भगवार हमने आगर नहीं बुहारा चंचल मन को नहीं समारा कैसे आएंगे भगवार हमने आगर नहीं बुहारा चंचल मन को नहीं समारा कैसे आएंगे भगवार कैसे आएंगे भगवारा चचल बन को नहीं सवारा कैसे आएंगे भगवार कैसे आएंगे भगवारा